Hello friends, welcome to Aa Gaye foodies. तो आज हम बनाने वाले हैं टेस्टी poha. तो ये सबको बहुत पसंद आएगा, बनता है, बहुत टेस्टी लगता है। तो इसके लिए हमने लिया है poha. इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और फिर साथ के साथ पानी को निकाल भी लेंगे ताकि ये ज़्यादा गीला ना हो जाए, नहीं तो ये ज़्यादा जो है जल्दी से टूट टूट जाता है सारा। तो इसलिए हम पानी इसमें मिलाएंगे और फिर जल्दी से इसको निकाल लेंगे। तो पानी को निकालना बहुत ज़रूरी है friends, आपने इसको भिगो के नहीं रखना है, आपने पा, पानी को साथ के साथ निकाल लेना है। तो देखिए मैंने सारा पानी पोहे का जो है वो निकाल लिया है। इस तरीके से आप इसका पानी निकाल लें। तो ये बच्चों को बहुत पसंद आता है poha. तो ये देखिए पानी निकाल लिया है। पानी निकालने के बाद हम जो है अपनी मूंगफली रोस्ट करते हैं। उसके लिए मैंने थोड़ा सा ऑयल लिया है। मैंने यहाँ पर रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया, आप चाहे तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इसमें मैं डालूंगी कुछ पीनट्स। तो ये आपने इनको तीन से चार मिनट तक रोस्ट करना है, क्योंकि ये कच्चे हैं, मैंने इनको कच्चा ही यूज़ किया है। इनको रोस्ट करेंगे तीन से चार मिनट आप इसको रोस्ट करें, जिससे ये पक जाएंगे बहुत अच्छे से और इनका टेस्ट बहुत ही लाजवाब हो जाएगा। तो friends पोहे में ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ें हैं, ये पीनट्स डालना बहुत ज़रूरी है, बाकी हम मसाले बहुत ही कम डालेंगे। तो ये देखिए ये रोस्ट हो गए हैं हमारे। अब हम इनको निकाल लेते हैं। उससे पहले हम गैस को ऑफ कर देंगे और इनको बाहर निकाल लेंगे। तो ये देखिए friends बहुत अच्छे से पक गई हैं ये। इनके पकने के बाद हम इस इसमें जो है तड़का यूज़ करेंगे इसी ऑयल में। तो ये देखिए इनको एक एक करके हम निकाल लेते हैं अच्छे से। अब देखिए friends वही ऑयल है हम हमारा ये। अब हम इसके अंदर डालेंगे कुछ सरसों के दाने और कुछ जीरे के दाने। आपने इसको जो है थोड़ा सा ही भूनना है। फिर इसमें हम डालेंगे कड़ी पत्ता। ये देखिए friends ये इतने अच्छे से भुन जाते हैं। थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होते ही हमने इसमें कड़ी पत्ता डाल दिया और अब डालेंगे हम इसमें कटी हुई हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने बारीक काटा है friends. और ये हमने जो है बहुत ही टेस्टी टेस्टी poha बनाया है जो सबको बहुत पसंद आया। तो friends आप भी मेरी रेसिपी को ट्राई ज़रूर करें। अब हम इसमें डालेंगे प्याज। तो friends अब हमने जो है प्याज को भूनना है बहुत अच्छे से। तो friends अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से मेरी जो चैनल है उसको सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। बेल आइकन से आपको जो है सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेगी और आप मेरी वीडियो सबसे पहले ट्राई कर पाएंगे और मुझे बताएंगे कि आपको इसका टेस्ट कैसा लगा। तो ये देखिए friends हमारे प्याज जो है वो भुन चुके हैं ऑलमोस्ट।
इनको हमने थोड़ा थोड़ा ब्राउन होने तक ही पकाना है। ये देखिए, ये हो गए हैं हमारे प्याज, काफ़ी ब्राउन हो गए हैं। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी हल्दी और नमक। हम जो है इनको अब मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने लाल मिर्च नहीं डाली है। अब हम इसके अंदर डालेंगे poha. तो देखिए friends, कितने कम मसालों के साथ ये बनके तैयार हुआ है। और हमने इसमें ज़्यादा मसाले नहीं डाले, ना हमने इसमें लाल मिर्च डाली है। आप चाहे तो डाल सकते हैं अपने टेस्ट के अनुसार। ये देखिए, अब हम इसको मिलाएंगे। हमने इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना friends. ये देखिए, हम इसको मिक्स करेंगे। तो friends, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें, फैमिली के साथ भी शेयर करें, जिससे मुझे जो है काफ़ी एनकरेजमेंट मिलेगा, काफ़ी सपोर्ट मिलेगा friends कि आप मुझे बताएं कि आपको और कौन सी रेसिपीज़ चाहिए, फिर मैं वही रेसिपी आपके लिए बनाऊंगी। फेस्टिवल सीज़न आने वाला है तो हम काफ़ी अच्छी अच्छी स्वीट डिश भी बनाएंगे friends. तो ये देखिए, इसमें हम थोड़ा नींबू निचोड़ेंगे और हमने पीनट्स भी इसमें इसके अंदर डाल दिए हैं। ये देखिए, इसमें नींबू निचोड़ेंगे तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है friends इसका, बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट बहुत अच्छा बन के आएगा। अब हम जो है इसको मिक्स कर लेते हैं थोड़ा सा। अब हम गैस को बंद कर देंगे और हमने लो फ्लेम पर ही इनको मिक्स करना है। हाई फ्लेम पर मिक्स करेंगे तो ये जलना शुरू हो जाएगा। तो अब देखिए friends, चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। ये देखिए friends, थोड़े से पीनट्स और डाल लेंगे और हम जो है इसमें इसके ऊपर थोड़े सी सेव भी डालेंगे, जो कि आती है सेव नमकीन वाली सेव डालेंगे। ये देखिए, तो ये friends सबको बहुत पसंद आते हैं, बच्चों को भी पसंद आते हैं और बड़ों को भी बहुत पसंद आते हैं। तो poha एक बहुत ही जल्दी से बनने वाली रेसिपी है friends. तो आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर करें friends के।